दोस्तों, मुझे रोज ओबीसी और OBC ncl certificate से जुड़े हुए बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं। लोगों के मन में बहुत कंफ्यूजन है कि ये ओबीसी या OBC ncl certificate क्या होता है, दोनों में क्या डिफरेंस है, इसकी वैलिडिटी कितनी होती है, इस तरह के बहुत सारे सवाल लोग मुझसे पूछ रहे हैं। तो आज के इस वीडियो में गाइस हम लोग इसी विषय के ऊपर बात करने वाले हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको ओबीसी और OBC ncl से जुड़े हुए हर एक प्रकार के सवालों का जवाब देने का प्रयास करूंगा गाइस। तो वीडियो काफी इंफॉर्मेटिव होने वाली है गाइस, तो वीडियो में एंड तक बने रहना। तो चलो ज्यादा समय खराब ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले गाइस, अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लो और साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन करके ऑल पे सेट कर दो, ताकि मेरे आने वाले हर एक वीडियोस की नोटिफिकेशंस भी आपको मिलती रहे। मैं इसी टाइप की इंफॉर्मेटिव वीडियोस लेकर आता रहता हूं गाइस। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं गाइस कि ये ओबीसी या OBC ncl certificate क्या है, दोनों में फर्क क्या है। तो ओबीसी सर्टिफिकेट जिसको हम लोग बोलते हैं, जिसका फुल फॉर्म होता है अदर बैकवर्ड कास्ट, नाम से ही पता चल रहा है कि वैसे लोग जो अन्य पिछड़ा जाति से बिलोंग करते हैं, यानी कि अदर बैकवर्ड कास्ट से बिलोंग करते हैं, उनके कास्ट को सर्टिफाई करने के लिए एक सर्टिफिकेट उनको दिया जाता है, जिसको कि obc certificate हम लोग कहते हैं। ठीक है, उम्मीद करता हूं आपको यह समझ में आ गया होगा कि obc certificate क्या है। सिंपली ये एक कास्ट सर्टिफिकेट है जो ओबीसी कैटेगरी वालों के लिए बनता है। अब यहाँ पे बात आती है OBC ncl क्या है। तो यहाँ पे दो बातें हैं। वैसे लोग जो ओबीसी कैटेगरी से ही बिलोंग करते हैं, उनमें दो बातें ये होती हैं कि कुछ लोग होते हैं जो आर्थिक वर्ग से कमजोर होते हैं और कुछ लोग होते हैं कि आर्थिक रूप से मजबूत होते हैं। तो वैसे लोग जो आर्थिक रूप से कमजोर होते हैं, जिनकी की सालाना आय, सालाना आय कहने का मतलब है पारिवारिक आय, परिवार में जितने भी लोग कमाने वाले हैं उन सबका जोड़ के अगर 8 लाख रुपए से कम आता है तो उनको हम लोग नॉन क्रीमी लेयर के अंतर्गत लेते हैं। और वैसे लोग जिनके की पारिवारिक सालाना आय 8 लाख रुपए से अधिक होती है वो क्रीमी लेयर के अंतर्गत आते हैं। तो जो लोग नॉन क्रीमी लेयर के अंतर्गत आते हैं, अर्थात जिनका सालाना पारिवारिक आय 8 लाख रुपए से कम है, वैसे लोगों का ncl certificate बनता है, जिसको कि फुल फॉर्म में non creamy layer certificate हम लोग कहते हैं। यहाँ पे क्लियर हो चुका होगा आप लोगों को कि वैसे ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करने वाले लोग जिनका कि पारिवारिक सालाना आय 8 लाख रुपए से कम है, वो नॉन क्रीमी लेयर के अंतर्गत आते हैं और OBC ncl certificate उन लोगों का बनता है। और वैसे ओबीसी कैटेगरी वाले लोग जिनका कि सालाना पारिवारिक आय 8 लाख रुपए से अधिक है, उनका ncl certificate नहीं बनता है। सिंपल सिंपल उनको एक obc certificate ही मिलता है, जिसका कि कोई खास मतलब कोई खास वैल्यू होता नहीं है, उनको हर जगह यूआर की तरह ही ट्रीट किया जाता है। तो उम्मीद करता हूं ये आप समझ चुके होंगे। अब दूसरे नंबर पे बात कर लेते हैं कि इस सर्टिफिकेट की जरूरत किन लोगों को होती है। तो जैसा कि मैंने अभी स्टार्टिंग में आपको बता दिया है कि वैसे लोग इसको बनवा सकते हैं जिनकी की पारिवारिक जो सालाना आय है वो 8 लाख रुपए से कम हो। तो वैसे अदर बैकवर्ड कास्ट के जो स्टूडेंट हो या फिर कोई भी व्यक्ति जो सरकारी सेवा की तैयारी कर रहे हो या फिर किसी भी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट में एडमिशन लेना चाहते हो, तो उनको थोड़ा सा रिजर्वेशन दिया जाता है। तो अगर आप किसी भी सरकारी सेवा का तैयारी कर रहे हो, वहां पर थोड़ा सा रिजर्वेशन चाहते हो, अगर आप अगर जैसा कि आपको दिया जाता है, या फिर आप कहीं सरकारी संस्थान में एडमिशन लेकर पढ़ाई करना चाहते हो, तो उस केस में आपके ये काम आ सकता है, वहां पे आपको ये थोड़ा सा रिजर्वेशन दिलवा देता है। तो बेसिकली वैसे लोग जिनको कहीं गवर्नमेंट जॉब के लिए जो तैयारी कर रहे हैं, किसी भी गवर्नमेंट वैकेंसी के लिए, या फिर जो गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट वगैरह में एडमिशन लेना चाहते हैं, वैसे लोग इस सर्टिफिकेट को बनवा सकते हैं।
अब तीसरे नंबर पर बात कर लेते हैं गाइस कि सर्टिफिकेट को बनवाने का फायदा क्या है। तो इसका सबसे बड़ा फायदा तो ये है कि अगर आप ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, यानी कि अदर बैकवर्ड कास्ट से आते हो, अन्य पिछड़ा जाति से अगर आप आते हो और आपने अगर किसी गवर्नमेंट जॉब के लिए अप्लाई कर रखा है या फिर आप किसी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट में एडमिशन लेना चाहते हो, तो ऐसे केस में अगर आप नॉन क्रीमी लेयर के अंतर्गत आते हो, यानी कि अगर आप ओबीसी से होते हुए नॉन क्रीमी लेयर के अंतर्गत आते हो, तो ऐसे केस में गवर्नमेंट आपको सत्ताईस प्रतिशत तक का आरक्षण देती है। और अगर आपके पास ये सर्टिफिकेट नहीं है तो आपको यूआर की तरह ही ट्रीट किया जाएगा। तो सबसे बड़ा फायदा तो इसका यही है, अगर आप ओबीसी के अंतर्गत आते हो, नॉन क्रीमी लेयर के अंतर्गत आते हो, यानी कि आपकी जो सालाना पारिवारिक आय है वो आठ लाख रुपए से कम है, तो आपको ये सर्टिफिकेट बनवा लेना ही चाहिए। अब चौथे नंबर पे बात कर लेते हैं कि बनवा लेना तो चाहिए, लेकिन इसको बनवा कौन सकते हैं। तो इसको हर कोई नहीं बनवा सकता है, इसको वही लोग बनवा सकते हैं जो कि ओबीसी से बिलोंग करते हैं। सिंपल सा बात है कि आपका ये ओबीसी का सर्टिफिकेट है, अदर बैकवर्ड कास्ट, अन्य पिछड़ा जाति वालों के लिए ये सर्टिफिकेट है, तो इसको हर कोई नहीं बनवा सकता है। मुझे कमेंट में ये भी पूछा गया था कि सर मैं जनरल कास्ट से बिलोंग करता हूं तो क्या मेरा भी एनसीएल बन सकता है क्या? तो यहाँ पे उनको मैं क्लियर बोल देना चाहता हूँ कि नहीं, अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आप लोगों का एनसीएल नहीं बनेगा। एनसीएल सिर्फ ओबीसी वालों के लिए ही है। अदर बैकवर्ड कास्ट जो बिलोंग करते हैं और जिनकी पारिवारिक सालाना आय आठ लाख रुपए से कम है, वैसे लोग ही अपना ncl certificate बनवा सकते हैं। जनरल कैटेगरी वालों का ईडब्ल्यूएस बनता है, जिसको हम लोग इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन भी कहते हैं। वो अगर बात की चीज है, अगर आप इसके बारे में भी जानना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट में बताना, मैं इस पे भी एक डिटेल वीडियो ला दूंगा। आज की इस वीडियो में मैं आपको सिर्फ ओबीसी और एनसीएल के बारे में ही बताने वाला था। तो यहाँ पे वैसे कैंडिडेट जो कि अदर बैकवर्ड कास्ट यानी अन्य पिछड़ा जाति से आते हैं वो obc certificate बनवा सकते हैं, और जो अन्य पिछड़ा जाति से आते हुए जिनकी पारिवारिक आय आठ लाख रुपए से कम है वो यहाँ पे ncl certificate भी बनवा सकते हैं। तो गाइस अब बारी आती है कि सर्टिफिकेट को बनवाना कैसे है, इसको बनवाने के लिए हमें कहाँ अप्लाई करना है, कैसे अप्लाई करना है। तो गाइस इस सर्टिफिकेट को बनवाने के लिए मेनली आपके पास दो तरीका है, एक तो है ऑनलाइन, दूसरा होता है ऑफलाइन। ऑनलाइन या ऑफलाइन समझने से पहले हम लोग ये जान लेते हैं कि ये जो सर्टिफिकेट है ये भी दो तरीके का होता है, एक तो होता है स्टेट लेवल का, दूसरा होता है Central Level का। तो हम लोग यहाँ पे Central Level का ही बात करने वाले हैं। वैसे स्टेट लेवल का बात नहीं कर रहे हैं, ऐसा नहीं है, क्योंकि Central Level का अगर आप बनवाने जा रहे हो तो इसके पहले आपका स्टेट लेवल का बनेगा ही बनेगा, तो अल्टीमेटली आपने स्टेट लेवल का तो बनवा ही लिया। तो हम लोग यहाँ पे बात करते हैं Central Level का, इसमें स्टेट लेवल वालों का काम वैसे ही हो जाना है, ठीक है। तो अब बात कर लेते हैं कि ऑफलाइन कैसे बनवाना है, ऑनलाइन कैसे बनवाना है। अगर आप ऑफलाइन बनवाना चाहते हो तो आपको अपने क्षेत्र के ब्लॉक में जाना है, और ब्लॉक में जाने के बाद वहां पे सबसे पहले आपको अगर आपने कभी बनवाया नहीं है तो पहला जो सर्टिफिकेट आपका बनेगा वो बनेगा अंचल स्तर पे। अंचल स्तर पे बनने के बाद आपका बनेगा एसडीओ लेवल पे, और एसडीओ लेवल पे बनवाने के बाद आपको डीएम लेवल के लिए अप्लाई करना होगा, और वहीं पे आपको Central Level certificate बना के दे दिया जाता है, जिस पर डीएम का साइन वगैरह मोहर वोहर सब उस पर करके मिल जाता है आपका। ऑफलाइन तो ये प्रोसेस हो गया। अब बात करते हैं कि हम लोग ऑनलाइन कैसे बनवा सकते हैं। तो ऑनलाइन बनवाने के लिए गाइस आपको क्या करना है कि आपका जो स्टेट है उस स्टेट के आपको ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर चले जाना। जैसे कि मैं बिहार से बिलोंग करता हूं तो मेरे बिहार का जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो है सर्विस प्लस। तो मैं सर्विस प्लस के ऊपर जाऊंगा, वहां पे मुझे ऑप्शन मिल जाता है अप्लाई करने के लिए ओबीसी और OBC-NCL दोनों के लिए।
वहाँ पे आप स्टेट लेवल या फिर आप Central Level जो भी आप बनवाना चाहते हो उसके लिए आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। लेकिन मैं यहाँ पे फिर आपको बताना चाहूँगा कि आप अगर फर्स्ट टाइम बनवा रहे हो तो आपके पास स्टेट लेवल का होना चाहिए और सबसे पहले अंचल स्तर वाला जो सर्टिफिकेट होता है वो आपके पास होना चाहिए। अगर आपके पास अंचल स्तर वाला सर्टिफिकेट नहीं होगा तो आप अपना एसडीओ लेवल या फिर डीएम लेवल वाला नहीं बनवा सकते हो। तो इसके लिए मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा, तो सबसे पहले अगर आप फर्स्ट टाइम बनवा रहे हो तो आप वो अंचल स्तर वाला यानी कि ब्लॉक लेवल वाला सर्टिफिकेट आप बनवा लो। तो गाइस मैं बिहार से हूँ तो मैं आपको चलिए अपने सर्विस प्लस वेबसाइट के ऊपर ले जाकर दिखा देता हूँ कि आपको कैसे अप्लाई करना है। वैसे मैं हर एक स्टेट के ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर जाकर दिखा तो सकता नहीं हूं, लेकिन आपको एक आइडिया हो जाएगा कि आपको कैसे अप्लाई करना है, ठीक है। तो चलिए चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर और उसके बाद आके बात करते हैं कि इसकी वैलिडिटी कितनी होती है।
तो आपको सबसे पहले अपना कोई भी ब्राउजर ओपन कर लेना है और ब्राउजर ओपन करने के बाद आपका जो स्टेट का जो भी ऑफिशियल वेबसाइट है उस वेबसाइट को ओपन कर लेना है। मेरा सर्विस प्लस है तो मैं सर्विस प्लस ओपन कर लेता हूँ। बिहार की स्टेट गवर्नमेंट के वेबसाइट का जो इंटरफेस है वो कुछ इस तरीके का है। आप लोगों का अलग अलग स्टेट का अलग अलग वेबसाइट होगा, उसका इंटरफेस भी अलग अलग होगा। तो आप अपने अकॉर्डिंग वेबसाइट के ऊपर आने के बाद आप देख लेना कि वो जो सर्विस के लिए आपको अप्लाई करना है उसका सेक्शन कहाँ है। अभी जैसे कि मैं बिहार से हूँ तो मेरा ये वेबसाइट रहा, तो यहाँ पे बिहार वालों के लिए ईजी होने वाला है। जैसे इसमें आप देख सकते हो लोक सेवाओं का अधिकार की सेवाएं करके आपको एक सेक्शन मिलता है। अगर आपको हिंदी के साथ कोई प्रॉब्लम है तो आप इंग्लिश के ऊपर भी स्विच कर सकते हो। मैं हिंदी के साथ बिल्कुल कंफर्टेबल हूँ। तो लोक सेवाओं का अधिकार की सेवाएं में यहाँ पे आपको एक और ऑप्शन मिलता है, सामान्य प्रशासन विभाग। इसके ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जितने भी अवेलेबल सर्विसेज हैं, जितने भी सर्टिफिकेट आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हो, इसकी लिस्ट ओपन हो जाएगी। जैसे कि आवासीय, जाति, आय। वहीं पे नीचे में आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे non creamy layer प्रमाण पत्र का निर्गमन बिहार सरकार के प्रयोजनार्थ, यानी कि ये स्टेट लेवल वाला है, ठीक है। और सेकंड में आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे non creamy layer प्रमाण पत्र का निर्गमन केंद्र सरकार के प्रयोजनार्थ, यानी कि ये Central Level वाला सर्टिफिकेट के लिए है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको चूज कर लेना है कि आपको कौन सा बनवाना है। आप लोग अपने स्टेट का ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर जाओगे तो ऐसे ही इस वेबसाइट के ऊपर कहीं ना कहीं आपको मिल जाएगा कि कहाँ से आपको अप्लाई करना है। मैं हर एक वेबसाइट के ऊपर जाकर दिखा तो सकता नहीं, लेकिन हाँ इसी तरीके से आपको अप्लाई करना होता है। तो यहाँ पे आने के बाद जैसे मान लेते हैं कि मुझे Central Level का बनवाना है तो इसके ऊपर मैं वापस से क्लिक करूंगा। क्लिक करने के बाद आपके पास यहाँ पे फिर से तीन ऑप्शन आते हैं, अंचल स्तर पर, अनुमंडल स्तर पर, जिला स्तर पर। तो जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया कि अनुमंडल स्तर पर या फिर जिला स्तर पर बनवाने के लिए आपके पास अंचल स्तर वाला सर्टिफिकेट होना ही चाहिए, क्योंकि जैसे ही आप इसके ऊपर अप्लाई करने आओगे तो यहाँ पे जो सर्टिफिकेट आपने बना रखा है उस सर्टिफिकेट का सर्टिफिकेट नंबर आपसे मांगा जाता है। मैं क्लिक करके दिखा देता हूँ एक बार। जैसे अनुमंडल स्तर के ऊपर क्लिक करते हैं हम, तो जैसा कि आप देख पा रहे होगे गाइस, यहाँ पे ये बोल रहा है certificate issued from RO level, यानी कि राजस्व अधिकारी स्तर से निर्गमन प्रमाण पत्र की संख्या आपको यहाँ पे डालने के लिए बोला जा रहा है। मतलब आपको यही बोला जा रहा है यहाँ पे अंचल स्तर पर से जो सर्टिफिकेट आप बनवाओगे उसका सर्टिफिकेट नंबर मांगा जा रहा है। तो इसके लिए आपको सबसे पहले आपको अंचल स्तर वाला ही बनवाना होगा। तो इसके ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने फॉर्म ओपन हो जाएगा और आपको इस फॉर्म को अच्छे तरीके से भर लेना और भरने के बाद सबमिट करना है। इस फॉर्म में आपको क्या क्या करना होता है, तो यहाँ से सबसे पहले आपको अपना जेंडर चूज कर लेना है। उसके बाद यहाँ से आपको अपना अभिवादन चूज कर लेना है। जैसे अगर श्री लगाना चाहते हैं तो चूज करेंगे, अदरवाइज यहाँ पे कोई अभिवादन नहीं पे टिक कर देंगे और इसको ऐसे छोड़ देंगे।
उसके बाद आपको अपना नाम, जन्म तिथि, उसके अलावा यहाँ पे आपको अपना स्थायी पता, जैसे कि किस राज्य से है, किस जिले में रहते हैं, आपका गांव, प्रखंड, मोहल्ला क्या है, कंप्लीट एड्रेस आपको यहाँ पे फिल करना होगा। एड्रेस डालने के बाद आपको यहाँ पे स्थानीय निकाय के प्रकार, मतलब जहाँ पे भी आप रहते हैं वो क्या है, विलेज पंचायत के अंतर्गत आता है, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के अंतर्गत आता है, ये आपको अपने अकॉर्डिंग चूज कर लेना है अपने एरिया का। उसके बाद यहाँ पे आपको अस्थायी पता दे देना है। अस्थायी पता भी सेम उसी तरीके से आप भरेंगे जैसे अपना अस्थायी पता भरेंगे। उसके बाद आपको अपना रिलीजन चूज कर लेना है, किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं वो चूज कर लेना है। जैसे यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि एक ही ऑप्शन आ रहा है, अन्य पिछड़ा वर्ग, जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में ही बताया कि ये सिर्फ ओबीसी वालों के लिए ही बनता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको कैटेगरी चूज कर लेना है। फिर आपको यहाँ से अपना कास्ट चूज कर लेना है। यहाँ पे कास्ट की लिस्ट ओपन हो जाएगी, आप जो भी कास्ट से बिलोंग करते हो वो चूज कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ से अपना सब कास्ट चूज कर लेना है। आप यहाँ पे जो भी कास्ट चूज करोगे उसके अकॉर्डिंग ये सब कास्ट वाला सेक्शन ओपन हो जाएगा। जैसे मैंने एक कास्ट ऐसे ही रैंडमली चूज किया है, यहाँ पे देखो सब कास्ट में दो ऑप्शन आ रहे हैं। तो यहाँ से आपको अपना सब कास्ट चूज कर लेना है। सब कास्ट चूज करने के बाद जैसे आप चूज करोगे ये ऑटोमेटिक सबका सीरियल नंबर अपने आप फिल हो जाएगा, ये आपको नहीं भरना है, ठीक है। उसके बाद आपका ऑक्यूपेशन क्या है, आप क्या करते हो, स्टूडेंट हो, सरकारी सेवा में हो, निजी सेवा में हो, जो भी आप करते हो अपने अकॉर्डिंग आपको ये चूज कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपने फादर का नाम डाल देना है फिर से एक बार। उसके बाद पिता की जाति, माता का नाम, ये सब भरने के बाद आपको यहाँ पे क्या करना है कि आवेदक का जो ईमेल आईडी है, मतलब एक सही ईमेल आईडी जिसका एक्सेस आपके पास हो वो फिल कर लेना है। और एक मोबाइल नंबर आपको अपना डाल देना है। मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी अच्छे से डालना, क्योंकि आपका जब सर्टिफिकेट बन जाता है तो आपको उसके ऊपर एसएमएस के थ्रू लिंक भी भेजा जाता है और ईमेल पे आपको आपका सर्टिफिकेट का पीडीएफ भी भेजा जाता है। तो इतना सब भरने के बाद आपको यहाँ पे अपना फोटो अपलोड कर देना है। फोटो अपलोड करने के बाद यहाँ पे आपको कुछ डिटेल्स प्रोवाइड करने हैं, जैसे कि जैसे मान लेते हैं कि अगर मैं बनवा रहा हूँ तो मुझे मेरे पापा क्या करते हैं या फिर मेरे जो भी पेरेंट हैं वो क्या करते हैं, वो डिटेल्स मुझे यहाँ पे प्रोवाइड करने हैं। जैसे कि संवैधानिक पद, उनका पद क्या है, उनके पद का नाम क्या है, सरकारी सेवा केंद्र में या राज्य में अगर कहीं करते हैं तो वो फिल करना है, उस सेवा के अंतर्गत उनका क्या पद है, उनका वेतन कितना है, कितने तारीख को नियुक्ति की गई थी, अगर पिता है तो ये वाले सेक्शन में भर लेंगे, माता है तो ये वाले में भर लेंगे, पति है तो ये वाले में भर लेंगे। उसके बाद इसी तरीके से आपको नीचे भी भरना है। अगर इंटरनेशनल सर्विस में है जैसे कि यूएन हो गया, डब्ल्यू एच ओ हो गया, तो आपको ये वाला सेक्शन भी फिल कर लेना है। तो ये सब आपको अपने अकॉर्डिंग देख लेना है, जो भी भरने का जरूरत है अपने फॉर्म में ये आप यहाँ पे फिल कर लेना अच्छे तरीके से। और फिल करने के बाद आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे कुछ डॉक्यूमेंट्स लगाने होंगे, जैसे कि आपको अपना निवास प्रमाण पत्र देना होगा, उसके साथ ही जाति प्रमाण पत्र देना होगा और उसके बाद आय प्रमाण पत्र देना होगा। ये तीन डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पे लगते हैं अपने ncl certificate को बनवाने के लिए। तो ये सबको आपको यहाँ पे ऐसे टिक कर देना है और टिक करने के बाद आगे आना है। ये I agree पे ऑलरेडी टिक रहेगा, इसको ऐसे ही रहने देना है। अगर नहीं है तो आपको टिक कर देना है। टिक करने के बाद अप्लाई टू द ऑफिस में आपको अपने अकॉर्डिंग अपने एरिया का ऑफिस चूज करना है। ये सबका डिफरेंट हो सकता है, ठीक है। यहाँ पे इसको चूज करने के बाद यहाँ पे आपको सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पे नीचे में आप सबमिट देख पा रहे होगे, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जब आप आगे बढ़ जाओगे तो जो भी डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पे देने हैं उन सबको अपलोड करने के लिए आपको बोला जाएगा। अपलोड करने के बाद आप फाइनल सबमिट कर सकते हो। तो आपको एक आइडिया हो चुका होगा कि कैसे बनवाना है। अब हर स्टेट का अलग अलग होता है बनवाने का तरीका, तो आप जाके अपने अकॉर्डिंग देख लेना। लेकिन जो भी जरूरी डिटेल्स वगैरह जो आपको देना है वो सब मैंने यहाँ पे आपको बता दिया है।
तो गाइस देखा आपने कि हम लोग ऑनलाइन तरीके से कैसे अप्लाई कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको एक आइडिया मिल गया होगा कि हमें ऑनलाइन तरीके से कैसे अप्लाई करना है। इसी तरीके से आप भी अपनी स्टेट गवर्नमेंट के वेबसाइट के ऊपर जाकर अप्लाई कर सकते हो। इंटरफेस थोड़ा अलग होगा हर एक वेबसाइट का, तो आप अपने अकॉर्डिंग उसको देख लेना, लेकिन तरीका जो है वो बिल्कुल लगभग लगभग सेम ही होता है हर जगह, थोड़ा सा वेबसाइट का इंटरफेस डिफरेंट होता है। अब बात कर लेते हैं इसकी, इसकी वैलिडिटी कितनी होती है। बहुत सारे लोग पूछते हैं कि सर मेरा जो कास्ट सर्टिफिकेट है वो इतना साल पुराना है, अब इसको मैं रिन्यू कैसे करवाऊं, या फिर कास्ट सर्टिफिकेट की वैलिडिटी कितनी होती है। तो एक बात आप पहले अपने दिमाग में डाल लो कि कास्ट सर्टिफिकेट जो होता है ना उसकी वैलिडिटी नहीं होती है। अब बहुत सारे लोग यहाँ पे मुझे गलत भी बोल रहे होंगे, लेकिन इसमें सोचने वाली बात है कि आज आपका अगर किसी एक पर्टिकुलर कास्ट से बिलोंग करते हो और साल भर बाद क्या आप किसी और कास्ट में चले जाओगे, कास्ट तो आपका वही होना है, तो यहाँ पे कास्ट का सर्टिफिकेट का आपका वैलिडिटी नहीं होता है। OBC ncl वालों का जो सर्टिफिकेट का जो वैलिडिटी होता है ना वो ncl certificate का वैलिडिटी होता है। बात को समझ रहे हैं, यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट का नहीं बात हो रहा है, यहाँ पे ncl certificate का बात हो रहा है। अगर आप ओबीसी से बिलोंग करते हो और नॉन क्रीमी लेयर के अंतर्गत आते हो तो जाहिर सी बात है आपने ncl certificate बनवा रखा है, तो इसकी जो वैलिडिटी है ना वो एक साल की होती है, क्योंकि जो ncl certificate है वो वैसे लोगों का ही बनता है जिनका जो पारिवारिक सालाना आय है वो 8 लाख रुपए से कम हो। तो आज इस साल आपका जो पारिवारिक आय है वो 8 लाख रुपए से कम है। हो सकता है मे बी आपके घर में किसी का बिजनेस बढ़ गया हो, या फिर कोई कमाने वाला कोई मतलब एक्स्ट्रा जो पहले नहीं कमाता था वो अब किसी ने काम करना शुरू कर दिया हो, किसी ने बिजनेस सेटअप कर लिया हो। तो इस हिसाब से जो ये एक साल का जो समय है, ये जो गैप है वो बहुत बड़ा होता है। तो जरूरी नहीं है कि आज अगर आपका जो सालाना इनकम है वो 8 लाख है तो अगले साल भी 8 लाख ही हो। इसी वजह से आपको हर साल इसको अपडेट करवाना पड़ता है, हर साल इसको रिन्यू करवाना पड़ता रहता है। वैसे बाकी ओबीसी की कोई सर्टिफिकेट की वैलिडिटी नहीं होती, कास्ट सर्टिफिकेट की कोई वैलिडिटी नहीं होती है। कास्ट सर्टिफिकेट के लिए कास्ट वैलिडिटी बनवाना पड़ता है, वो अलग चीज है, वो अपने आप में एक टॉपिक है, इसके ऊपर हम लोग किसी और वीडियो में बात करेंगे। लेकिन जहां तक बात रहा है यहाँ पे इसकी वैलिडिटी का, तो OBC ncl certificate का जो वैलिडिटी है वो एक साल का होता है। इसके बाद आपको अपने सर्टिफिकेट को रिन्यू करवाने की जरूरत होती है। तो उम्मीद करता हूं गाइस आपको कि ओबीसी और OBC ncl certificate से जुड़े हुए हर एक सवाल का जवाब मिल गया होगा, सारे डाउट्स क्लियर हो चुके होंगे। अगर फिर भी मुझसे कुछ छूट गया है गाइस, या आपके मन में कोई और डाउट है तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हो, या फिर आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करो, डायरेक्ट वहां पे भी डीएम करके आप मुझसे पूछ सकते हो, मैं वहां पे भी जवाब दे दूंगा गाइस। तो उम्मीद करता हूँ गाइस आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना गाइस, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ फिर से अगली वीडियो में।